हेलो एवरिवान कैसे हो आप सब तो आज हम यह ऐसे टुकड़े होते हैं बचे जिनके अगर लकड़ी का काम चला हो आओ ऐसे बहुत सारे टुकड़े बच जाते हैं तो इनका हम इनको कामें लेने वाड़े हैं इनके सबसे पहले ना यह यह प्राइमर किया है यह वाइट कलर का प्राइमर है यह किया इस पे सबसे पहले हैं इसके बाद यह कलर किया सिर्फ यह की कोड़ इसके उपर यह वाड़ा कलर इसके उपर आप जिस कोई भी जो आपकी इच्छाओ वह कलर आप कर सकते हो इन पर जि एसी रसी चाहिए होगी ऐसी कुछ नहीं करना बस इनको ना इधर और इधर लगाने वाड़ी जो आना इनको दोनों को समान भाग में काटना है जितना आप हें करना चाहते हो जितनी भी लेंद के उपर ये देखो दोनों समान कट कर लिया इनको ऐसे और एक छोटा सा टुकड है काटना है इन दोनों को बांदने के लिए झाल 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 कि ये ऐसे हमने तीन त्यार कर लिये हैं इन दोनों को ना उपर से ऐसे ना इससे बांदिया इससे उपर से ये ऐसी चीज़े आज कल बहुत ट्रेंड़ में है बोच अच्छी भी लगती है गार्डन और गेल्दरी में लगाई हुए ऐसे तीन बनाई हैं और मेरे पास ऐसे छोटे-छोटे ये पिसे भी चार थे इनको वैसे इकलर करके इसे चारों कोनों पर एसे ना यह देखो ऐसे चारों कोनों पर दो-दो ऐसे शुराग निक काम होता है वहाँ उसे निकलवा सकते आसानी से इसी तरह से इन चार को भी हम यह देखो हम यह भी त्यार कर चुके हैं छोटू सा बहुत ही क्यूट लग रहा है ऐसे हमने चार पीसे इस त्यार किये हैं यह देखो यह ऐसी चीज़े ना गैलरी और गार्डन में बहुत यूज हो रही है वहीं क्यों आज कल तो बैडरूम में सबीज गय में इनको यूज करने लगे हैं इतने ट्रेंड में चल रहे हैं यह और बहुत ही सुन्दर भी लग यह देखो किते सुन्दर लग रहे हैं दिवार पे लगाई हुए यह देखो यह जो है ना बने हुए यह पत्थर पे डियाइवाई किया हुआ है मेरा तो मैं यह वीडियो की लिंक मैं आपको दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख लेना इह देखो यह इसको म किता सुन्दर लग रहा है और यह इभी मैं ने बनाई है इसका लिंक मैं इच रेदंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखो इसके उपर अपने लगा आए स्टीप्शच लग रहा है कि इन दोनों को मैं ने यहां गेलरी में थिख्ग्स किया है एर यह वोक किनी बोल और ये जो मटका है ना ये ये अभी मैंने खुद ने बनाया घर पे इसका लिंक मैं निचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी आप चेक कर लेना दूसरी को ये देखो यहां लगाया है बहुत ही ज्यादा खुबसूरत लग रहे हैं